अगर आप अमारे चैनल पर नए फ्रेंड्स तो नई वीडियो देखने के लिए अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्त मोहित और आज हम करने जा रहे हैं रिन्योल्ट की काईगर का रिविव जो कि आर एक्स्यल मोडल है और यह का डिफरेंट्स फैव तवनटी तवंटीटेवन में लॉन्स हुई थी तो चलिए फ्रेंड्स जल्दे से शोरू में पॉस्त थे और सुरू करते हैं काईगर का रिव्यू अब माचुके हैं फ्रेंड्स शोरूम के अंदर और सामने से काईगर कुछ हमें ऐसी देखने को मिलती है इसमें उपर की तरफ हमें LED DRL देखने को मिल जाते हैं और DRLS के नीचे रन इंडिकेटर दिये गए हैं फ्रेंड्स और इनके और से नेंज़ करता है और इसके बंपर पर पर फ्रेंड्स ब्लेक किलर की क्लेडिंगंगं देखने को मिल जाती है इस मोडल मेंद फ्रेंड्स foug लیंप नहीं मिलते हैं वो में आफ्टर मार्केट इन्स्टोल करोगने पड़ेंगी और नाई फ्रेंस इस में कौरनर रिंग लेंप देखने को मिलते हैं इसमें फ्रेंस हमें 205 mm का ग्राउंड क्लियरंस मिल जाता है जो की काफी अच्छा है अब बात कर लेते हैं फ्रेंस काईगर के साइड लुक की तो ऐसे कुछ वील्स आपको देखने को मिलते हैं फ्रेंस आर एकसे ल मोडल में आप अलोई वील नह इसमें देन के भी और इने के ऊपर हमें कर दे जाता था है इस स्वाल में फ्रेंस हमें जो दोर और रेंडिश के ऊपर हमें ब्लेक साइड हैं पक्तिक याज़े मिलते हैं उप्रेंस हमें और पिछे से काईगर का RXL मोडल का लुक देखें तो ऐसा कुछ हमें बैक से लुक देखने को मिल जाए जिसमें एक साइड रेनोल्ट की बैजिंग दी गई हो यह रेचे की तरफ इसमें रिफ्लेक्टर दिये गए और बीच के अंदर हमें बड़ा सा रेनोल्ट का लोगो मिल जाती हैं और अगम पीछे खड़े होकर साइड का लुक देखते हैं तो ऐसा कुछ लुक देखने को मिलता है हमें काईगर का अब जैक कर लेते हैं काईगर का फ्यूल इंटेक एरिया ड्राइवर साइड सीट के निचे से खुलता है फ्रेंट इसका फ्यूल लीड और इसका लाएं के से फ्यूल टेंग की कैपेस्टी की बात करें फ्रेंड्स तो हमें 40 लीडर के कैपेस्टी देखने को मिलती है काईगर के अंदर इसके उपर कुछ लिक्षण भी लखे जो में तेल डिवा ते से हमें ध्यान को पहले भी बताया कि इसमें यह उखर यहने को नğa बिलते हैं औरना इसमें पीछे की होड़ारा में वाई पर देखने को मिलता है इस मोड़ने फ्रSi Gre Cheers में हमें कोई औरने को मिलती की आ लगेंज ऐलडर जरूर देखने को मिल जाते हैं आप कर देथे इसको बंद apologize अब चेक कर लेते हैं इसके इंजन की स्पेशिफिकेशन और यहां से उपन होता है इसका बोनट में यहां एक लीवर दिया गया वाँ एस जिसको बार की तरफ किचेंगे तो बोनट ओपन हो जाएगा तो चलिए फ्रैंट्स करते हैं इसके बोनट को बनट को दिखाते हैं जनरेट करता है और शाड में का मैक्सिमम तोर्क और ये थ्री सेलेंडर इंजन आइप झेलेज किरिम करती है फ्रेंट्स हो 19.17 नहीं और यह ए अर ए आई सर्टिफाइड माईलेज है इंजन की साउंड कैबिन में ना जाए फ्रेंट्स इसके लिए इंजन soup इनशुलेशन थिदिया गए later और इंजन सारा कवर को गया है अब चलते हैं कार के अंटीरे में और दिखाते हैं इसको इंचरीयृ क्या कुस्त मिलता है अब कर लेते हैं फ्रेंस डोर को पन और ड्राइवर साइड डोर के बात करने तो फ्रेंस इस पर हमें और बार वीडो देखने को मिल जाती हैं और और गियर मेन यहीं से मिहोर होग कर सकते हैं और रियर के विंडो भी लोग कर सकते हैं और यहीं से और जो डोर लो पर उप्लब्स कार की reopen Sydney dad osya tabac 26 wars성 कौने को मिल zu необी स्थार उस्थल्स कार के इन्दर और यह इसके M.I.D. है इसके M.I.D. में काफी सारे फिचर देखने को मिल जाते है फ्रेंद्स ट्रेप A B किलो मिटर पर लीटर और X.A.C. ऐसी बहुत सी इनफॉरमेशन हमें इसके अंदर देखने को मिल जाते है फ्रेंद्स ये स्टेरिंग रैप नहीं है और ये टूडिन का सिस्ट इसके M.I.D. का Manual Gearbox आता है अगर हम इसके IRVM की बात करें फ्रेंद्स तो ये Auto Dim हमें नहीं देखने को मिलता है और अब देख लेते हैं फ्रेंद्स इसमें आगे की तरफ क्या फिचर दिये जाते है इसमें आगे की तरफ सिरफ एक लाइट दी जाती है और ड्राइवर इसमें एक माइक दिया गया हुआ फ्रेंट्स और अप कर ले चाहें लोख समूसर पर वेयनिटी मेरियर को चीडे कोता है अब देहर इंदि मिलता है अब देखते हैं फẩंसको ड्राइवर साइड तो गोट रायर साइड भी हमें सिरफ ट्रकर का आपैसन मिलता है इस मोडल मे हमें नहीं देखने को मिलता है इसके तीनों दर्वाज़ों पर दोर रेंडल के उप्शन हमें देखने को मिल जाते हैं और पिछे की साइड भी आप जैसा देख सकते हैं तीनों डॉर्स पर में तो रेंडल के उप्शन मिलते हैं इसकार के उपर फ्रेंड्स हमें लेदर फिनि समय गलोब बोक्स के अंदर देखने को मिल जाता है और अब कर लेते हैं फ्रेंट्स इसकार के स्पेस को जैक कि मेरे आइट 58 है तो 558 के साब से ड्राइंग पॉस्टर के साब से अगली सीट अड़ेस्ट है तो मुझे इतना कुछ स्पेस मिल रहा है और अब दिखाते हैं फ्र इसका स्पेस तो में इतना कुछ स्पेस इसके अंदर मिलता है जब 58 का बंद आगे बैठता है ड्राइंग पॉस्टर के साब से अगली सीट मेरी और ऐसा कुछ है रियर का डौर में देखने को मिल जाता है पिछले डोर में फ्रेंट्स हमें लीटर बोटर लोल्टर का उप् करती है तो यह था फ्रेंट्स हमाराज का वीडियो कर आप सबको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना